Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास टेंथ के फर्स्ट फ्लाइट बुक से The ball poem पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो पोएम है वो ऐसे चीज के गुम हो जाने से रिलेटेड है जिससे हमारा बहुत लगाव होता है और लॉस के बाद हम ग्रो करना सीखने लगते हैं। इस पोएम में भी एक छोटे से बच्चे की बात की गई है जो कि जब यंग लाइफ में था तो पहली बार उसने कुछ सीखा था। उसको एक एक्सपीरियंस मिला था कि अगर कोई भी चीज जो उसके हृदय प्रिय है अगर वो गुम हो जाता है तो उससे कैसे उभरना है। और इस कविता में हम लोग देखेंगे कि जो बच्चे का सबसे प्रिय वस्तु होता है वो उसका बॉल होता है। अगर हम सबकी बात की जाए तो एक बॉल गुम होना हमारे लिए एक छोटी सी बात होगी और हम लोग का रिएक्शन जो होगा वो बहुत नेचुरल होगा कि चलो ये गुम हो गया तो दूसरा हम लोग खरीद लेंगे क्योंकि बहुत सारे बॉल्स दुकान पे मिल जाएंगे और हम किसी प्रकार का वरी नहीं दिखाते हैं। लेकिन वो जो बच्चा है ना उसकी कहानी ही अलग है क्योंकि उसका उस बॉल से बहुत ज्यादा लगाव रहता है। उसका मानना यह है कि कोई भी व्यक्ति एक दूसरा बॉल खरीद सकता है, ले सकता है और वो भी बहुत कम अमाउंट पे, लेकिन जो पैसा है ना यहाँ वो एक्सटर्नल है, इमॉर्टल है, क्योंकि वो किसी भी प्रकार का प्यार, दुलार, स्नेह नहीं खरीद सकता। और पैसा भले ही हमारे लिए बहुत जरूरी है लेकिन वो उस चीज को रिप्लेस नहीं कर सकता जिस चीज से हमें बहुत ज्यादा प्यार हो या बहुत ज्यादा लगाव हो। इस पोएम में उस छोटे से बच्चे की जो फीलिंग है उस बॉल के प्रति, उसको उसके यंग डेज से कंपेयर किया गया है कि जब वो बचपन में अपनी जिंदगी जीता था तो उस समय वो बहुत ज्यादा खुश रहा करता था और बहुत मासूम था। उसका मानना यह है कि लोग बॉल ले सकते हैं, जैसे धीरे-धीरे बच्चों का इनोसेंस चला जाता है और वो ग्रो हो जाते हैं। आप इमेजिन करिए टीनेज की, क्योंकि टीनेज भी ऐसा ग्रुप है जहाँ पे सब कहते हैं बड़े हो चुके हो और कुछ थोड़ी सी डिस्टरबेंस क्रिएट होती है तो कहते हैं कि इन सब चीज के लिए तुम बच्चे हो। तो कुल मिला के यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक तरह से इनोसेंस चला जाता है, जो लोग होते हैं वो फोर्स करते हैं कि हम लोग जल्दी से बड़े हो जाएं और एक बार जब हमारा इनोसेंस हमसे छिन जाता है तो हम उसे वापस प्राप्त नहीं कर पाते हैं। लेकिन इन सब के अलावा हम सभी को एक चीज सीखना चाहिए कि किस तरीके से हम अपने लाइफ में स्टैंड ले सकेंगे। ऑब्वियसली हम सभी को स्ट्रांग बनना पड़ेगा क्योंकि हमें जो लाइफ में चाहिए अगर हम थोड़े से भी लूज हो जाते हैं तो हम चीजों को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। भले ही हमारे मन के भीतर दुख हो, कष्ट हो, पीड़ा हो, बावजूद उसके हमें खड़ा होना है, हमें स्ट्रांग बन के रहना है और यही एक रास्ता है जिसके माध्यम से हम इस वर्ल्ड में सर्वाइव कर पाएंगे। इसलिए हम सभी को एक्सेप्ट करना सीखना चाहिए और अगर कोई वस्तु हमारे पास से जा रहा है, लोग हमें छोड़ के जा रहे हैं, तो उस चीज के लिए भी हमें रिग्रेट नहीं करना चाहिए, हमें उन्हें आजाद कर देना चाहिए, मुक्त कर देना चाहिए। जो कवि हैं इस कविता में, उन्होंने एक ऐसा इमेज ड्रॉ किया है और हम सभी को बताने का प्रयास किया है कि कैसे वो बॉल उस बच्चे के चाइल्डिश इनोसेंस को पर्सोनिफाई कर रहा है। हम सभी भी विजुअलाइज कर सकते हैं कि कैसे उस छोटे से बच्चे का स्पिरिट जिस तरीके से उसका बॉल पानी में जाके डूब जाता है तो किस तरीके से वो बच्चा अपने जिंदगी में ग्रो करना सीखने लगता है। और इस पोएम में उस बच्चे के साथ साथ बॉल भी ग्रो कर रहा है, मतलब वो बच्चा छोटा बच्चा नहीं रहता है। और फाइनली इसमें रीडर हम सभी हैं और इस पोएम को हम लोग लिटरली और मेटाफोरिकली दोनों तरीके से इंटरप्रेट कर सकते हैं। अगर लिटररी चीजें देखी जाए तो इसमें उस छोटे से बच्चे की ग्रोथ के बारे में दिखा रहा है कि किस तरीके से वो बच्चा सीख रहा है कि अगर हमारे पास से कोई भी चीज गुम हो जाता है तो किस तरीके से हमें अपने जीवन में स्टैंड लेना चाहिए। अगर मेटाफोरिकली देखा जाए तो हमारे सामने एक स्टोरी उभर के आ रही है कि हम सभी जो मनुष्य हैं वो सीख रहे हैं कि किस तरीके से अपने हृदय प्रिय सामान लोग से जब दूर होते हैं या उनका जब क्षति होता है तो किस तरीके से हम उस कंडीशन में भी अपने आप को खड़ा रखते हैं। जिस तरीके से बच्चा अपने बॉल के लिए बहुत इंटरेस्टेड होता है कि उसे चाहिए तो वही बॉल चाहिए, क्योंकि उसके मन के अंदर उस बॉल के प्रति जो स्नेह रहता है वो दूसरे बॉल के प्रति नहीं हो सकता है। जो बच्चा है इस पोएम में वो कनेक्टेड है उस बॉल के साथ, और जिस चीज से कनेक्शन बन जाता है अगर वो हमारे पास नहीं रहता है तो हमें बहुत ज्यादा दुख होता है, बहुत कष्ट होता है, क्योंकि अगर उस बॉल के अलावा उस बच्चे को उसी कलर का दूसरा बॉल भी दिया जाए तो वो उतना खुश नहीं होगा, क्योंकि उसे पता है कि वो बॉल दूसरा है, वो बॉल पहले वाला नहीं है जिसके साथ उसका कुछ कनेक्शन था। वैसे ही हम सभी का भी जीवन है, अगर हमारे साथ कोई इंसान रहता है और वो हमें छोड़ के चला जाता है और उसका जगह वो हमेशा के लिए खाली रह जाता है, क्योंकि उस जगह को कोई भर नहीं पाता है। कोई दूसरा भले ही आता है लेकिन वो जगह भर नहीं पाता है, क्योंकि उस जगह का हकदार दूसरा इंसान रहता है जो चला गया है। तो कुल मिला के इस पोएम में यही सारी चीजें हैं कि किस तरीके से अगर किसी भी सिचुएशन में हमें लॉस हो रहा है तो उस लॉस को एक्सेप्ट करना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। और यहाँ पे आपका ये पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.